हे गाइस, तो स्वागत है आप सबका Fantasy4Life के यूट्यूब चैनल में। तो I hope आप काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी अच्छा विन भी कर रहे होंगे। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में देखो बात करने वाले हैं अपना जो आज का मैच रहने वाला है किस किस के बीच में। एक तरफ है होबार्ट हरिकेन्स और एक तरफ है सिडनी सिक्सर्स की टीम। अब क्या कुछ रहती है इन दोनों टीम्स की बातें, है ना, क्या प्रेडिक्शंस है, कौन से प्लेयर चलेंगे कौन से नहीं, सारी चीज़ें करेंगे डिस्कस। तो वीडियो को आखिर तक देखते रहना और चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हुआ है तो भाई नया नया सा चैनल है, सब्सक्राइब आप कर सकते हो। और बाकी अगर उसके अलावा बात करें तो Telegram Channel भी ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है और साथ साथ आपको फर्स्ट कमेंट में लिंक मिल जाएगा, तो मिस बिल्कुल नहीं करना, जल्दी से जाके ज्वाइन कर लो, ठीक है। क्योंकि अगर आप टीम्स देखोगे तो भाई लाजवाब अभी तक की टीम्स रही है। इवन कल के इंडिया वर्सेस जो हमारा मैच था इंडिया वर्सेस नीदरलैंड का, वो भी काफ़ी अच्छा गया। उससे पहले साउथ अफ्रीका वाला मैच भी अच्छा था, उससे पहले इंग्लैंड वाले मैच में मिनी ग्रैंड लीग विन की। तो भाई मैचेस अभी तक काफ़ी अच्छे जा रहे हैं, है ना। इवन जो अपन फुटबॉल वगैरह खेल लेते हैं कभी कभार, वो भी अच्छा है, तो मैं बिल्कुल नहीं करना, जल्दी से जाके ज्वाइन कर लो, लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, इवन फर्स्ट कमेंट में भी है तो वहाँ से भी आप जाके कर सकते हो। बाकी आते हैं अपने जरा मैच के ऊपर, तो Hobart Hurricanes versus Sydney Sixers, बारह चालीस है इस मैच की हेडलाइन। बेलराइव ओवल होबार्ट में जो मैच है वो खेला जाएगा। आते हैं जरा अपने वेन्यू स्टैट्स के ऊपर, बट उससे पहले बात कर लेते हैं अपने वेदर फोरकास्ट की। जो भाई एकदम सूरज सूरज निकले हुए, कोई दिक्कत नहीं है, बारिश वारिश नहीं है यहाँ पर, ठीक है, होबार्ट में खेला जाएगा। बाकी पिच रिपोर्ट की बात करें, इस पिच रिपोर्ट का हमेशा मेरे को बोलते हो कि ऐसे लिखा करो, तो वुमेन्स बिग बैश लीग में आप देख लो ऐसी। Uh, traditionally, the Bellerive wicket has provided bowlers with early movement, but the pitch tends to become a batting paradise as the match progresses and the ground is influenced by afternoon sea breezes of the Derwent River. तो भाई ऐसा है, यहाँ पर आसपास में है थोड़ी सी नदी और उसका फ़ायदा यहाँ पर मिल जाता है। और उससे होता क्या है ना कि नदी की वजह से क्या है, थोड़ी हवा और उसकी वजह से बॉलर्स को थोड़ी मदद। तो शुरुआत में यहाँ पे बॉलर्स को ना अर्ली मूवमेंट मिलती है, ठीक है, शुरुआत में बॉलर्स को मदद होती है, बट जैसे जैसे गेम आगे बढ़ता है वैसे वैसे एक बैटिंग पैराडाइज विकेट भी बनती जाती है। मतलब यहाँ पर क्या चेज़ करना थोड़ा सा आसान हो जाता है। आ, बाकी अगर हम बात करें देखो टेबल स्टैंडिंग्स की, अभी दोनों टीम्स के हालात क्या चल रहे हैं, ठीक है, टेबल में भाई कैसा कुछ इनको खेलना है। सिडनी सिक्सर्स पता है इस सीज़न में ऐसा खेलिए जिसकी बिल्कुल आपने उम्मीद नहीं की होगी। आप हर बार देखते हो Sydney Sixers top of the table में मिलती है आपको पॉइंट्स टेबल में, बट इस बार हुआ ऐसा ना कि सिडनी सिक्सर्स शुरुआत के सारे मैचेस हार गई, बट उसके बाद में उन्होंने वापसी की। अभी टेबल में फिफ्थ प्लेस पर है, नौ में से उन्होंने चार जीते और पाँच मैचेस वो अब तक हार चुके हैं। आ, बाकी अगर होबार्ट की बात करें तो भाई उन्होंने आठ में से ना तीन जीते हैं, चार हारे हैं और एक मैच उनका क्या है नो रिजल्ट हो गया था जिसका उनको एक पॉइंट मिला। तो इसी वजह से ये है भाई अभी सात पॉइंट पर, अगर जीतते हैं तो आपको पता है होबार्ट एक प्लेस ऊपर आ जाएगी, चौथे पर आना तो बड़ा मुश्किल है, बट हाँ पाँचवें तक तो पहुंच ही जाएगी। और सिडनी सिक्सर्स वही एक प्लेस अभी आपको नीचे होती हुई यहाँ से दिख जाएगी। तो भाई ये कुछ इन टीम्स के अभी तक के हालात चल रहे हैं। बाकी आज अगर विनिंग का देखा जाए तो सिडनी सिक्सर्स ने वापसी ज़रूर की है, शुरुआत के ये मैचेस लगातार हारे थे, बट अभी जब जीतने की बारी आई है तो भाई जीत भी लगातार ही रहे हैं।
बाकी इस ग्राउंड का देखा जाए तो भाई 34 मैचेस 14 जीते बैटिंग फर्स्ट ने, और जैसा मैंने बोला यहाँ पर चेज करना आसान है, उसी तरीके से 20 मैचेस यहाँ पर चेज करने वाली टीम ने जीते हुए 139 का एवरेज स्कोर है, बट इससे कहीं ज़्यादा बन रहा है, ठीक है। अगर आपने अभी इस सीजन में वुमेन्स बिग बैश लीग को फॉलो नहीं किया वर्ल्ड कप की वजह से, तो मैं आपको बता दूँ कि भाई वुमेन्स बिग बैश लीग यार अब पहले जैसा नहीं रहा, यहाँ पर ना रन्स काफ़ी अच्छे बन रहे हैं। पहले क्या होता था आपने देखा था कि अब बहुत कम कम टोटल बनते थे, बट अब यहाँ 200 से ऊपर भी बन जाता है एंड इवन वो चेज होने तक भी पहुँच जाता है, ठीक है। ऐसा कुछ अभी चल रहा है यहाँ पर। तो ये तो बैटिंग पैराडाइज है, तो भाई आई थिंक 160, 170, 165 के आसपास टोटल जा सकता है। बाकी अगर हम पिछले कुछ मैचेस की बात करें तो भाई जनवरी में हुए थे, जिसमें आप जनवरी अगर वाले अगर मैचेस की बात करो, इवन अभी नवंबर में भी हो चुका है एक मैच जिसमें कि होबार्ट हरिकेन्स ने 120 बनाए थे। ब्रिस्बेन हीट ने बड़ी आसानी से उस टारगेट को चेज कर दिया था, क्योंकि होबार्ट हरिकेन्स खराब खेली थी। अगर वहीं पर ब्रिस्बेन हीट पहले बैटिंग करने आ जाती ना तो यही टारगेट आपको ना 160 का देखने को मिलता है, और वैसा ही कुछ आज है। बट एक चीज़ ये भी है कि सिडनी सिक्सर्स अच्छा तो खेल रही है, बट अभी भी थोड़ा सा तो कमी दिख रही है, तो हो सकता है आपको 150 ही दिखे टोटल, ठीक है। बाकी अगर उसके अलावा जनवरी के मैचेस की बात करें तो पाकिस्तान 96, ऑस्ट्रेलिया ने 100 बना दिए थे। ट्वेंटी थर्ड ऑफ जनवरी को क्या हुआ, सिडनी सिक्सर्स ने 180 बनाए, होबार्ट हरिकेन्स ने भाई टारगेट को चेज तो नहीं किया था बट 156 तक पहुंच गए थे। 10 विकेट पेस के, 4 विकेट स्पिन के थे। उसके अलावा इस मैच में आप देखोगे पेसर्स के विकेट ज़्यादा है, स्पिनर्स के थोड़े कम है। बाकी देखो अगर हम ओवरऑल देखते हैं ना तो यहाँ पर आपको जो स्पिनर्स के विकेट है वो फर्स्ट इनिंग में ही ज़्यादा दिखाई देते हैं। अभी जो एक इकलौता मैच यहाँ पर हुआ है फोर्थ ऑफ नवंबर को, जो अभी रिसेंट में हुआ था, उसमें भी अगर आप देखोगे ना पेसर्स के 5 विकेट है, स्पिनर्स के 6 विकेट है, पर जो स्पिनर्स के विकेट आए हैं वो आपको यहाँ फर्स्ट इनिंग में ही देखने को मिलते हैं, ठीक है। सेकंड में सिर्फ एक ही विकेट लिया था। तो स्पिनर्स के ना ओवरऑल भी अगर आप जब देखते हैं तो पहले इनिंग में तो विकेट ज़्यादा है, सेकंड में कम है। पेसर्स अपना भाई दोनों इनिंग में सही काम कर लेते हैं, ठीक है। पेसर्स के 29 है, स्पिनर्स के यहाँ पर आपको 19 विकेट्स देखने को मिलते हैं। उसके बाद में आते हैं सीधा प्लेइंग इलेवन के ऊपर। तो होबार्ट की तरफ से जो हम प्लेइंग इलेवन की बात करते हैं तो भाई यहाँ से आपको एलिस विलानी और लीजली जो है ओपन करते हुए दिख जाती है। अभी तक जो फॉर्म रहा है ना वो थोड़ा सा मिक्स टाइप का फॉर्म रहा है लीजली का तो स्पेशली, कि भाई जब उन्होंने रन मारे हैं तो फिर अच्छे से ही मारे हैं, 91 और 77, और जब नहीं मारे हैं तो फिर बिल्कुल ही नहीं मारे, ठीक है। फिर ये 10 से नीचे ही आउट होती हुई दिख जाती है। आपको पता है लीजली एक हिट और मिस टाइप बैटर है भाई, ये सीधा चलती है अच्छे से, आओ मारो वाला काम है इनका, नहीं तो अपने चलो, ठीक है। बाकी एलिस विलानी हाँ थोड़ी कंसिस्टेंट ज़रूर रही है रन्स बनाने में। पिछला मैच ये फ्लॉप हुई थी, वरना आपको हर मैच में इनकी तरफ से देखोगे तो रन्स देखने को मिल जाते हैं। इवन इनका फॉर्म भी काफ़ी अच्छा है। आ, बाकी ब्रायन स्मिथ है, किसी मैच में ये बॉलिंग डाल रही है, किसी में नहीं डाल रही है। ब्रायन स्मिथ है बहुत बेहतरीन खिलाड़ी, आपको अच्छे खासे पॉइंट दे सकती है अगर ये किसी और लीग में होती तो, बट अभी है वुमेन्स बिग बैश लीग में, ठीक है भाई। यहाँ पर इतने सारे ऑप्शन है तो ब्रायन स्मिथ को ज़्यादा भाव यहाँ से मिल नहीं रहा है। हालांकि बैटिंग नंबर 3 पर कर रही है, बैटिंग से इनका फॉर्म बड़ा ख़राब चल रहा है, 9 11 1 5 1 3 5 ऐसा इनका कुछ अभी तक का स्कोर रहा है। और जिन मैचेस में इन्होंने बॉलिंग डाली है उसमें इनको विकेट अभी तक मिला नहीं है, तो फॉर्म थोड़ी ख़राब चल रही है। तो स्मॉल लीग के लिए शायद आप एक ऐसी प्लेयर है जिन पर रिस्क ले सकते हो ड्रॉप करके।
आ, बाकी उसके बाद में निकोला कैरी, ये एक भाई एज अ डिफरेंशियल पिक आप समझ कर चलो निकोला कैरी को, क्योंकि ये प्लेयर ना कब बहुत अच्छा कर जाए आपको पता नहीं है। ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई करना है इसको। आ, बाकी अगर आप स्मॉल लीग में देखोगे ना तो हर मैच में बॉलिंग डालती है, पूरे चार ओवर तीन ओवर ये डालती है हर मैच में, एंड साथ साथ विकेट भी इनके नाम आ जाते हैं। जैसे नाइनटी रन जीरो विकेट है, ग्यारह रन एक विकेट, एक विकेट, यहाँ जीरो थे, इकतालीस रन बनाए थे पर उसके अलावा जीरो विकेट और यहाँ पर आपको एक विकेट देखने को मिलता है। पिछले दो मैच से रन भी नहीं बनाए, उससे पहले इनके नाम 41 रन थे। चौथे पांचवें नंबर पर आपको बैटिंग करती हुई दिखती है। आ, बाकी हीदर ग्राम है, यहाँ से बॉलिंग डाल रही है, विकेट भी मिल रहे हैं, बीच में तो भाई मिलने बंद हो गए थे, बट अभी पिछले दो मैच में ना इनको कुल मिलाकर चार विकेट मिले। रन्स की बात करें तो बीस पच्चीस के आसपास आपको देखने को मिल जाता है हीदर ग्राम की तरफ से। Right hand bat, right arm pace ही डालती है। नाओमी स्टेलनबर्ग आती है, अभी बॉलिंग डाल नहीं रही है। आ, अगर हम बैटिंग की बात करें तो भाई बीच बीच में ना एक एक मैच में इनके रन्स है और अलग ही ट्रेंड चल रहा है, एक मैच छोड़ के एक मैच में रन जा रहे हैं इनके। बाकी ठीक ठाक बैटर है, थोड़ी रिस्की होंगी स्मॉल लीग में लेने के लिए, बट जीएल टीम्स में आप बिल्कुल इनको अलग से एज अ डिफरेंशियल पिक जो है रख सकते हो नाओमी स्टेलनबर्ग को, बट स्मॉल लीग में थोड़ी सी रिस्क है ना। स्मॉल लीग के लिए अभी तक एलिस विलानी है अपने पास में, लीजर ली है अपने पास में, हीदर ग्राम है, इवन निकोला कैरी अगर टीम में जगह बन पाई तो। आ, बाकी रूथ जॉनसन है, ज़्यादा कुछ काम इनका है नहीं, ना तो बैटिंग से कोई अच्छा फॉर्म है, ना इनकी बॉलिंग हर मैच में होती है। बाकी मोली स्ट्रानो प्रॉपर बॉलर, पिछले चार मैच अच्छे हैं इनके, दो दो विकेट है, एक एक विकेट निकाल रखा है। एमी स्मिथ की बात करें तो भाई फॉर्म थोड़ा सा डाउन साइड ही रहा है एमी स्मिथ का फॉर्म ना, लेग ब्रेक बॉलिंग ये डालती है। बाकी मैसी गिब्सन है, एक मैच में तो दो विकेट थे, बाकी टाइम में विकेट लेस है, और उससे पहले जब बॉलिंग डाल रही थी तो हाँ एक एक दो दो विकेट इनके नाम ज़रूर थे। तो पिछले तीन चार मैच से थोड़ा फॉर्म इनका ख़राब रहा है। आ, बाकी शबनम इस्माइल कंसिस्टेंट रही है विकेट्स को लेके, आ, बीच में एक दो मैच विकेट लेस है, बट उससे पहले भी देखो इनके दो और चार विकेट थे, फिर एक विकेट, फिर थोड़ा सा आउट ऑफ फॉर्म रही, फिर थोड़ा विकेट इनको मिले नहीं दो तीन मैच में। बट अभी वापस से अगर हम पिछले तीन मैचेस देखें तो भाई तीन विकेट, एक विकेट, दो विकेट इन्होंने निकाले, तो इंपॉर्टेंट तो बनती है यहाँ से शबनम इस्माइल, लेकर चल सकते हो अपनी टीम में। तो यहाँ से होबार्ट हरिकेन्स की तरफ से जब हम देखते हैं तो अपने पास में देखो स्मॉल लीग के लिए कुछ क्लियर पिक्स आते हैं, जैसे एक है एलिस विलानी, लीजली थोड़ी रिस्की है बट हाँ ट्राई करने लायक है आपकी कुछ टीम्स में। उसके बाद मैं निकोला कैरी में थोड़ा फिफ्टी फिफ्टी मानूंगा, हिदर ग्राम आपके स्मॉल लीग के लिए बनती है, आपके पास में मोली स्ट्रानो है, आपके पास में यहाँ से शबनम इस्माइल है, रिस्क लेना हो तो मैसी गिब्सन भी है। आ, बाकी आते हैं ज़रा नेक्स्ट निकल कर भाई बेंच प्लेयर्स के ऊपर, तो आपको कवेनो देखने को मिल जाती है, लेफ्ट आर्म पेसर है, विकेट वगैरह कुछ ज़्यादा है नहीं भाई, जीरो जीरो विकेट है, कुछ मैचेस में एक एक विकेट भी निकाल रखा है। उसके बाद में ई मैनिक्स ये भी आपको देखने को मिलती है जो कि राइट हैंड बैटर है। रन्स वगैरह तो इन्होंने बीच बीच में अच्छे बना रखे हैं, मतलब पोटेंशियल तो है प्लेयर में, तो अगर खेलती है तो जीएल की टीम्स में ट्राई कर लेना। और उसके बाद में सेविले है, राइट हैंड बैटर, कुछ ज़्यादा खास तो नहीं है। सिल्वर होम्स है, right hand batter, right arm pace करती है, एक विकेट है, पच्चीस रन जीरो विकेट, जीरो एक दो जीरो एक विकेट आपको इनकी तरफ से देखने को मिल जाता है। अब आते हैं जरा नेक्स्ट निकल कर ये भाई दूसरी टीम क्या रही थी सिडनी सिक्सर्स की, और टेंशन ना लो भी बॉलर्स के बारे में बताएंगे कि भाई कौन आ, किस फेज़ में डालते हैं, मतलब वो बॉलिंग शुरुआत करता है, डेथ में डालता है, भाई रुको जरा, है ना, उसके लिए भी है आज अलग कुछ है। आ, बाकी सिक्सर्स की तरफ से अगर हम प्लेइंग में देखें तो सूजी बेट्स आपको एलिस पेरी यहाँ से जो ओपन करते हुए दिखने वाली है।
और हाँ एक चीज़ और मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर ना कुछ एक्सपेरिमेंट भी हो रहे हैं सिक्सर्स की टीम में। ये कभी कभार क्या कर रहे हैं, सूजी बेट्स को हटाकर मैथन ब्राउन के साथ में ओपन करा रहे हैं, है ना। तो इस चीज़ का भी ध्यान रखना, ज़रा बैटिंग ऑर्डर आए तब देख लेना। वैसे मैं शेयर कर दूंगा आपके साथ में telegram Channel पर, वहाँ भी आपको दिख जाएगा बैटिंग ऑर्डर में कि भाई कौन पहले आ रहा है। आ, तो ये चीज़ ध्यान रखना अभी के लिए। बाकी सूजी बेट्स एलिस पेरी से ओपन करने की ज़्यादा उम्मीद है। आ, सूजी बेट्स पहले तो फॉर्म में भाई थी नहीं, बट इनको डाउन द ऑर्डर भेजा गया, रन इन्होंने बना दिए, नीचे भेजा तो अभी इनको वापस ओपन ओपन खिलाएंगे। बाकी thirty five twenty seven Ellyse Perry की बात करें, ऑब्वियसली यार अच्छी प्लेयर है, फॉर्म भी ठीक चल रहा है, विकेट भी मिल रहे हैं, रन भी बन रहे हैं, तो सही है। As a captain vice captain भी आपके पास में Ellyse Perry as an option. उसके बाद में एशले गार्डनर, ये भी as a C V C option के लिए रहती है और टीम में मस्ट पिक है, क्योंकि अगर हम फॉर्म देखें तो भी ठीक है, विकेट्स वगैरह भी इन्होंने काफ़ी सही निकाल रखे हैं अभी तक। उसके बाद में आती है एरिन बर्न्स। एरिन बर्न्स हर बार हर वुमेन्स बिग बैश लीग में ऐसा रहता है कि वह अच्छे खासे फैंटेसी पॉइंट्स देती है, पर ये बार बिल्कुल भी ऐसा नहीं हुआ है। फॉर्म इनका खराब ही रहा है, जीरो विकेट है, फिर यहाँ उनतीस रन जीरो विकेट, यहाँ बनाए इन्होंने जीरो थे, छः रन एक विकेट, दो रन जीरो, आठ रन जीरो, और इस मैच में बैटिंग से बत्तीस बना दिया। बॉलिंग इन्होंने पिछले आ, तीन मैचेस से अब तक नहीं डाली है। उसके बाद में यहाँ से क्लोट्रॉन है, ये काफ़ी ज़्यादा बढ़िया साबित हुई है आपकी जीएल के लिए, सीवीसी ट्राई कर लेना क्लोट्रॉन को, ठीक है। ये अभी तक ऐसे खिलाड़ी रही है क्योंकि बीच बीच में इनका परफॉर्मेंस कुछ वैसे तो कंसिस्टेंट रहा ही है, मतलब आपको डिसेंट फैंटेसी पॉइंट्स तो हर मैच में देती है, बट कुछ मैचेस ऐसे हैं जिसमें इन्होंने बहुत ज़्यादा फैंटेसी पॉइंट्स दिए, जैसे कि थर्टीन रन तीन विकेट और चालीस रन दो विकेट जो पिछले दो मैच का परफॉर्मेंस था। तो थोड़ा सा रिस्क ले लेना ग्रैंड लीग में, पेरी गार्डनर इनको अगर पिक करते हो तो कर लो, ठीक है, वरना क्लोट्रॉन को तो एज अ सीवीसी ज़रूर ट्राई करना। बाकी छब्बीस रन जीरो विकेट, चार रन एक विकेट, सोलह रन जीरो और इकतालीस रन जीरो विकेट। बैटिंग से भी अच्छा कर रही है, साथ साथ बॉलिंग से भी विकेट निकाल रहे हैं। क्लोट्रॉन का अभी तक का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है, स्मॉल लीग के लिए तो बनती है बट ग्रैंड लीग के लिए भी है आपके लिए। उसके बाद में है मैथलान ब्राउन, बॉलिंग पिछले दो मैच से भाई कराई नहीं गया, चार और उन्नीस का स्कोर है, जीरो जीरो एक दो दो। जब बॉलिंग डाल रही थी तो विकेट्स मिल रहे थे, बट अभी क्या हुआ है ना कि पिछले दो मैच से इनसे बॉलिंग डलवाई नहीं जा रही है, तो थोड़े से रिस्की तो है, but to be safer side अगर जाना है तो हाँ टीम की स्मॉल लीग के लिए भी है आपके पास में। मैथलेटा करमाइकल है, कुछ ज़्यादा खास परफॉर्मेंस तो है नहीं, जेएल की एक दो टीम में ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो, पोटेंशियल है ये वाले रन बनाने का, fifty five thirty seven thirty five, but batting order इतना नीचे है कि मेरे को नहीं लगता कि भाई उतने रन इनकी तरफ से आ पाएंगे। राइट हैंड बैटर है, बाकी उसके बाद में केट पले, ये भी कुछ ज़्यादा काम की बनती नहीं है। इनसे कहाँ ओपन कराया था शुरुआत में, पता है टूर्नामेंट की शुरुआत में इनसे ओपन कराया जा रहा था और उसके बाद में इनको इतना नीचे बैटिंग में भेज दिया गया। बाकी पिछले छः सात इनिंग से इनसे दस से दस रन भी नहीं बने, वो भी पिछले मैच में आए। केट पैटरसन है, उतनी ज़्यादा कंसिस्टेंट रही नहीं है विकेट्स को लेके। लॉरेन शीटल बहुत बहुत कंसिस्टेंट, हर मैच में इनकी तरफ से विकेट्स आए और सेम चीज़ आप यहाँ से लॉरेन स्मिथ के बारे में बोल सकते हो, पिछले छः मैचेस लॉरेन स्मिथ के बहुत बेहतरीन है, छः में से पाँच बार भाई विकेट है इनके नाम और एक से दो विकेट है। तो यहाँ से आप जब बॉलर्स की बात करते हो ना तो उसमें दो बॉलर्स का नाम सबसे पहले आता है, लॉरेन शीटल और यहाँ से लिंसी स्मिथ। भाई ये दोनों बॉलर्स बहुत यहाँ से कंसिस्टेंट रही है, विकेट्स अच्छे निकाले।
एक लेफ्ट आर्म पेसर है और एक यहाँ से लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है। बाकी अगर हम बात करें यहाँ से तो मैथलन ब्राउन एक थोड़ा फिफ्टी फिफ्टी वाला सिनेरियो रहेगा मैथलन ब्राउन के साथ में। क्लोई ट्रॉन अपनी स्मॉल लीग के लिए अच्छी है, Ashleigh Gardner, Ellyse Perry and then Suzie Bates. तो ये कुछ आपके स्मॉल लीग के प्लेयर्स बनते हैं। बाकी अगर बात करें भाई अपना नेक्स्ट निकल कर इनके बेंच के आ, तो एलन है यहाँ से, पिछले पाँच छः मैचेस सिर्फ एक ही बार विकेट निकाले, दो विकेट लेग ब्रेक डालती है। उसके बाद में एमा ह्यूग्स है, राइट आर्म पेसर है, तीन मैचेस जिसमें दो बार एक एक विकेट निकाला है। वहीं पर जेस कर है, इनको शुरुआत में मौका तो दिया गया था बट उसके बाद में जब थोड़ा सा फॉर्म खराब हुआ, जीरो जीरो विकेट मिलने शुरू हुए तो टीम से ज़रा इनको बाहर बैठा दिया गया। बाकी हाँ इनकेस अगर खेलती है तो ट्राई कर सकते हो जेस कर को, बॉलर अच्छी है। आ, बाकी उसके बाद में आपके पास में सुटक्लिफ है, right hand batter, right arm medium है, दस रन जीरो विकेट, तीन रन एक विकेट, तेईस रन जीरो जीरो, पंद्रह रन एक विकेट, डिसेंट सा परफॉर्मेंस रहा है। जीएल में ट्राई कर सकते हो इनकेस अगर आती है तो, ठीक है। बाकी आते हैं ज़रा अपना बॉलिंग फेज के ऊपर कि भाई नई बॉल से ना सिक्सर्स की तरफ से क्या है, नई बॉल के साथ में आपको जो है लोरेन शीटल, लिंसे स्मिथ और एलिस पेरी डालती हुई दिखती है। वहीं पर जब डेथ बॉलिंग की बात आती है तो उसमें लोरेन शीटल और आपको लिंसे स्मिथ बॉलिंग करते हुए दिख जाती है। इन्हीं के साथ में ना नाम यहाँ से एशले गार्डनर का भी आ जाता है, ठीक है। ये भी ध्यान रखना कि डेथ में जो है एशले गार्डनर भी कभी कभार बॉलिंग करा देती है, बट मोस्टली जो है वो मैं आपको बता रहा हूँ लोरेन शीटल, लिंसे स्मिथ और नई बॉल के साथ में शीटल, स्मिथ और पेरी आपको देखने को मिलती है। वहीं पर अगर हम बात करें दूसरी टीम की जो कि रहने वाली होबार्ट हरिकेन्स, तो उनकी नई बॉल भाई मॉली स्ट्रानो, इस्माइल और निकोला कैरी के हाथों में जाती है। और जब बात आती है डेथ ओवर्स करने की तो उसमें मॉली स्ट्रानो, निकोला कैरी और हीदर ग्राम की तरफ से जो है डेथ ओवर्स में बॉलिंग कराई जाती है। अब आते हैं ज़रा अपना नेक्स्ट वेन्यू के ऊपर, तो जो हमारी होबार्ट की टीम है उन्होंने इस ग्राउंड पर खेले 25 मैचेस, जिसमें से 9 तो उन्होंने जीते हैं और 14 मैचेस वो यहाँ पर हारे हैं। तो उनके ही सिक्सटीन हारे हैं, बल्कि 14 में सोलह हारे हैं, ठीक है। आ, तो यहाँ से ऐसा है कि उनके ही होम ग्राउंड में उनका परफॉर्मेंस ज़्यादा अच्छा नहीं है। और सिक्सर्स का भाई बिल्कुल उल्टा है, उन्होंने इनके होम ग्राउंड में जाके छः में से पाँच जीत रखे और आज तक सिर्फ एक ही मैच इस ग्राउंड पर ये हारे हैं। आ, वहीं पर अगर हम बात करें नेक्स्ट निकल कर अपने भाई वेन्यू लीडर्स के ऊपर, ठीक है, कि भाई कौन अच्छा करता है आखिरकार इस ग्राउंड पर, तो उसमें एरिन बर्न्स है जिन्होंने 28 मैच में 725 रन है 27.88 के एवरेज के साथ में। फिर है एलिस विलानी 14 मैच 313 रन है 34.78 के एवरेज के साथ में। एलिस पेरी 8 मैच 265 रन 44 का एवरेज। सूजी बेट्स 8 मैच में दो सौ उनचास रन, 79 का एवरेज, 41 का एवरेज है बेट्स का इस ग्राउंड पर, अच्छा खेलती है। एंड बाकी नाओमी स्टर्नबर्ग है, कुछ ज़्यादा खास नहीं किया, दस मैच में वन फिफ्टी नाइन रन ही है। हीदर ग्राम का अच्छा रहता है भाई, छः मैच में एक सौ चालीस रन, फोर्टी सिक्स का एवरेज है। हालांकि एवरेज इसलिए बढ़ा हुआ है क्योंकि तीन बार नॉट आउट है, बट अगर ओवरऑल देखा जाए ना छः मैच में एक सौ चालीस run, I think women's Big Bash League के हिसाब से तो भाई ठीक है। उसके अलावा एशले गार्डनर छः मैच में है एक सौ पच्चीस, थर्टी वन का एवरेज है। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो भाई यहाँ से पैरी का काफ़ी ठीक सा रहता है, फोर्टी फोर का एवरेज है, रन वगैरह और विकेट्स देखे जा सकते हो। तो वेन्यू का अगर देखते हो तो काफ़ी ठीक है, कैप्टन बनाने लायक भी है। एलिस विलानी थोड़ी रिस्की पिक बनती है, एरन बर्न्स के रन तो ज़्यादा है बट उतनी इन्होंने इनिंग भी खेली है, अट्ठाईस इनिंग में सात सौ पच्चीस रन है।
बाकी आते हैं जरा bowling section. Molly Strano highest wicket taker 12 match में 17 विकेट्स, एरिन बर्न्स के 20 मैच में 16 विकेट्स, बट क्या करें जब बॉलिंग नहीं डालेंगे ये। उसके बाद में एलिस पेरी है 14 इनिंग में 12 विकेट्स के साथ में। मैसी गिब्सन ने भी 8 मैच में 12 विकेट निकाल रखे हैं। निकोला कैरी के 11 मैच में आपको यहाँ से 7 विकेट जो देखने को मिल जाता है। हीदर ग्राम 6 मैच में 7 विकेट के साथ में और सूजी बेट्स 5 मैच में आपको 5 विकेट्स के साथ में देखने को मिलती है। बट द ट्विस्ट इज़ कि बेट्स अभी बॉलिंग नहीं करा रही है, तो बेट्स को तो एज अ बॉलर आप छोड़ ही दो। बाकी हीदर ग्राम बॉलिंग कराएंगे 6 मैच में 7 है, कैरी बॉलिंग कराएंगी 11 मैच में 7 विकेट है, गिब्सन बॉलिंग कराने वाली है, पेरी बॉलिंग कराएगी, मोली स्ट्रानो कराएगी, बर्न्स का भरोसा नहीं है, करा भी दे कप्तान और ना भी कराए। जरा हम बात करें भाई अपने हेड टू हेड सेक्शन की, 19 मैचेस हो चुके हैं और भाई उसमें आज तक सिर्फ 2 ही बार है जिसमें होबार्ट जीत पाई है, ठीक है। मतलब आप देखो 19 में से सिर्फ आज तक 2 बार होबार्ट हरिकेन जीत पाई है और 17 मैचेस जो है वो सिक्सर्स की टीम ने जीते हैं, ठीक है। बाकी इस वेन्यू पर इन दोनों टीम्स के 4 मैचेस हो चुके हैं जिसमें चारों के चारों यहाँ से सिडनी सिक्सर्स की टीम ने जीते हैं, होबार्ट एक भी नहीं जीत पाई है। जरा बात करते हैं भाई इनके हेड टू हेड लीडर्स की। एलिस पेरी का नाम आता है सबसे ऊपर, 15 मैच में 639 रन है और एवरेज है 79 का। हालांकि देखो 15 में से भाई 7 बार नॉट आउट रही है, तो मैं मानता हूँ एवरेज जो है वो थोड़ा सा बढ़ा हुआ है, बट हाँ 15 मैच में छः सौ उनतालीस रन बनाना ये काफ़ी ठीक है, बाकी प्लेयर्स से तो भाई कहीं बेहतर है। आ, वहीं पर एशले गार्डनर है 15 मैच में 365 और बाकी आप देख लो कितने ही रन है। एशले गार्डनर ने खुद भाई 365 बना रखे हैं 15 इनिंग में, 28 के एवरेज के साथ में। सिर्फ एरिन बर्न्स के 9 मैच में 221 है, 36 का एवरेज, और निकोला कैरी 7 मैच में 135 है, 22 का एवरेज, इसमें से एक मैच में ही उन्होंने 55 की इनिंग खेल दी थी। आ, वहीं अगर हम बात करें अपने बॉलर सेक्शन की, एशले गार्डनर 13 मैचेस में 12 विकेट्स, आ, पेरी ने 16 मैच में 8 निकाले हुए, मैथलान ब्राउन के भाई 3 मैच में 5 विकेट है अगेंस्ट होबार्ट हरिकेन्स, और मोली स्ट्रानो ने 4 मैच में निकाल रखे हैं 5 विकेट। तो ये तो आ जाते हैं हमारे जो हेड टू हेड के लीडर्स हैं बॉलिंग सेक्शन से। उसके बाद में अगर हम बात करें अपने प्लेयर बैटल की कि भाई प्लेयर बैटल में आखिर कौन किसको आउट करता है, ठीक है, तो उसमें यहाँ से एलिस पेरी है जो कि कैरी के अगेंस्ट में 56 बॉल में 66 रन बनाकर 3 बार अपनी जो विकेट है गंवा चुकी है। मोली स्ट्रानो के अगेंस्ट में भी इन्होंने अपनी विकेट 3 बार गंवाई है और शबनम इस्माइल को भी इन्होंने अपनी विकेट जो है 2 बार गिफ्ट कर दिया 35 बॉल में 25 रन बनाकर। क्लोए ट्रॉन की बात करें, ये अगेंस्ट मोली स्ट्रानो 2 बार आउट हो चुके हैं, वो भी सिर्फ और सिर्फ 7 बॉल में, और शबनम इस्माइल के अगेंस्ट में 11 बॉल में 2 बार आउट हुई है। वहीं पर अगर हम बात करते हैं एरिन बर्न्स की, अगेंस्ट एमी स्मिथ 8 बॉल में 2 बार और हीदर ग्राम ने भी इनको 2 बार आउट किया हुआ है, वो भी 22 बॉल में मात्र 19 रन देकर। एशले गार्डनर भी अगेंस्ट एमी स्मिथ 21 बॉल में 2 बार आउट हो चुकी है। आ, बाकी प्लेयर बैटल और बात करें तो गार्डनर जो है अगेंस्ट मोली स्ट्रानो भी 2 बार आउट हुई है 21 बॉल में 15 रन बनाकर। तो एमी स्मिथ का परफॉर्मेंस आपको एक तरीके से डिसेंट देखने को मिल जाता है जो हम प्लेयर बैटल के लिहाज से देखते हैं, बाकी ऐसा कुछ नहीं है खास, ठीक है। तो अगर जीएल के टीम्स में जैसे मैंने आपको पहले बताया कि ट्राई करना चाहो तो भाई कर सकते हो, बॉलर ठीक है, बस थोड़ा सा फॉर्म अभी के लिए ख़राब चल रहा है। बाकी अगर हम दूसरे प्लेयर्स की बात करें, हीदर ग्राम को गार्डनर ने 2 बार आउट किया 20 बॉल में, वहीं पर लीजली भी अगेंस्ट गार्डनर 11 बॉल में 2 बार आउट हो चुकी है। एलिस विलानी है जो अगेंस्ट गार्डनर 12 बॉल में 2 बार आउट हुई है।
Nicola Carey against Maitlan Brown भाई तीन बार आउट हो चुकी है बारह बॉल में, ठीक है। और रूथ जॉनसन जो है वो अगेंस्ट शीटल चार बॉल में दो बार मात्र एक रन बनाकर, और एलिस पेरी के अगेंस्ट में दो बार आउट हुई है मात्र एक रन बनाकर। तो रूथ जॉनसन के तो ज़्यादा चांस लग नहीं रहे। लोरेन शीटल पेरी सबने ही परेशान किया इसको, हाँ वो भी रन तो बिल्कुल ही नहीं दिया, आउट किया वो अलग। तो ये है हमारे जो आज के लिए प्लेयर बैटल सब चीज़ें रहती है। और ये प्लेयर बैटल जो पिछले चार से पाँच साल के, ध्यान रखना उससे पहले के नहीं है। कहीं आप बोलोगे भाई छः सात बार आउट कर रखा है इसने, तो नहीं, ये पिछले चार पाँच साल हो गए। बाकी आ जाते हैं अभी सीधा अपनी टीम के ऊपर कि अपनी जो टीम है वो क्या बन के आ सकती है। तो मैंने रखा भाई लीजा ली को, और लीजा ली को कैप्टन भी कर लेना आपकी ग्रैंड लीग की टीम में। इस खिलाड़ी का बिल्कुल भरोसा नहीं है भाई, ये किसके सामने कब से तक मारते हैं <laughs> नहीं, तो इस वजह से हो सकता है वो बिल्कुल फ्लॉप भी हो जाए, जीरो पर चली जाए। और इस खिलाड़ी का वो भी भरोसा नहीं है कि ये चाहे सामने एलिस पेरी हो चाहे गार्डनर हो, अगर मारने पर आई तो साठ सत्तर अस्सी आराम से बना सकती है। तो ट्राई कर लेना जीएल में। बाकी लीजा ली है, एलिस पेरी है, एलिस विलानी, सूजी बेट्स को रखा है, Nicola Carey, Gardner, Heather Graham और ट्रोयन है। अब निकोला कैरी को रखने का सिर्फ रीज़न ये है कि चौथे पांचवें नंबर पर बैटिंग, चार ओवर बॉलिंग के, तो भाई सही है अपने लिए। बाकी बॉलर सेक्शन में मोली स्ट्रानो, जिनके रिकॉर्ड्स भी काफ़ी ठीक थे इस वेन्यू पर, एक्सपीरियंस भी है, लोरेन शीटल और लिंसी स्मिथ जो काफ़ी कंसिस्टेंट रहे। तो ये हो जाती है हमारी टीम। कैप्टन क्या मैंने पेरी टू बी सेफ बिल्कुल, और वाइस कैप्टन क्या है गार्डनर के साथ में। जब आप मिनी जेल वगैरह खेल रहे हो तो मिनी जेल में क्या करना, कैप्टन आप क्लोट्रॉन और एलिस विलानी जैसे खिलाड़ी को ट्राई कर सकते हो, only in mini grand leagues. Small league की जब बात आती है ना, वो दो तीन चार मेंबर टाइप लीग्स की, तो उसमें एशले गार्डनर और पेरी ही सबसे बेहतर प्लेयर यहाँ से as a captain vice captain के लिए बनती है। तो ये हो जाती है अभी के लिए टीम एंड सब चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो भाई लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है, इतनी सारी इन्फॉर्मेशन के लिए। आई होप कि आपने अगर पहले भी फॉलो नहीं किया तो वुमेन बिग बैश लीग को कोई दिक्कत नहीं है। रिसेंट फॉर्म रिकॉर्ड से आपको सारी चीज़ें समझ आ गई होंगी भाई कौन कब बॉलिंग करता है, कौन रिसेंट में करा रहा है, कौन नहीं। तो यही सब इन्फॉर्मेशन, ठीक है, आपके लोग दोस्तों को भी पता लग जाए, वो भी भाई खेले जीते बढ़िया तरीके से। तो शेयर कर देना वीडियो को, एंड बाकी मिलते हैं आपको अगली वीडियो में। तब तक के लिए ऑल द बेस्ट, और आई होप आप इस मैच में काफ़ी अच्छा विन करो।